सबकी अपने अपने हिस्से की ज़िंदगी है। दूसरे के हिस्से की ज़िंदगी देखकर खुद को कम क्यों आंकना? दोस्तों, मैं हूँ सपना जैन। Zeal zindagi with sap के ज़रिए मैं हमेशा ये कोशिश करती हूँ कि आप जहाँ भी हैं, जैसे भी हैं, ज़िंदा दिली से जिएँ, घुट कर नहीं। अपने इस पॉडकास्ट सबकी अपने हिस्से की ज़िंदगी है, इसके माध्यम से मैं हर इंसान की ज़िंदगी अच्छी है उसके बारे में बात करूँगी। और मेरा ये पॉडकास्ट सुनकर अगर आपको भी अपनी ज़िंदगी से प्यार हो जाए, अपने आप से प्यार हो जाए, तो मेरा मकसद इस पॉडकास्ट को करने का पूरा हो जाए। हम अक्सर अपनी ज़िंदगी को नॉर्मल मानकर इसे इग्नोर करते रहते हैं और उसको एक ख़ास अहमियत नहीं देते। इसके साथ ही अपनी ज़िंदगी के साथ एक और बुरा काम करते हैं, दूसरों की ज़िंदगी को अहमियत देकर अपनी ज़िंदगी को लताड़ते रहते हैं। आप खुद सोचिए कि आपके पास कोई ऐसा इंसान है जो आपको हमेशा कुछ देने की और आपको खुश रखने की कोशिश करता है, लेकिन आप हैं कि कभी उसके किए पर खुशी नहीं होते, बल्कि उसको ये सुनाते रहते हैं कि उस आदमी को देखो, इसको देखो, वगैरह वगैरह। अब आप ही बताइए, वो इंसान आपके लिए कब तक करता रहेगा? या तो आपको वो छोड़कर चला जाएगा या फिर अनमने ढंग से आपके साथ रहेगा। अब ठीक इसके विपरीत सोचिए कि आप उस इंसान के द्वारा किए गए हर काम की सराहना करते हैं, उसे तवज्जो देते हैं, उसकी तारीफ करते हैं, तो वो इंसान आपके लिए हर काम दो गुनी खुशी से करेगा। बस यही ज़िंदगी के साथ है। हमारी ज़िंदगी हमें हर वो चीज़ देने की कोशिश करती है जो हमें खुश रखेगा। गलती तो हमारी है कि हम अपनी ज़िंदगी से इच्छाएं ही कुछ ज़्यादा पाल लेते हैं और फिर उसे कोसते रहते हैं, जो बिल्कुल गलत है। जिस दिन से हम अपनी ज़िंदगी में क्या नहीं मिला उसको सोचने के बजाय ये सोचने लग जाएंगे कि ज़िंदगी में क्या मिला, उसी दिन से हम ज़िंदगी को सराहने लगेंगे। देखिए, सबकी अपने हिस्से की ज़िंदगी है, हम उसी को एंजॉय करें ना, ना कि दूसरों की ज़िंदगी में क्या है उसे सोचकर अपनी ज़िंदगी खराब करें। अब सूरज अगर ये सोचने लगे कि चांद इतना शीतल क्यों है, मैं क्यों शीतल नहीं हूँ, और चांद सोचे कि वाह, सूरज के तो मजे हैं, हमेशा सोने जैसा चमकता रहता है और अपने तेज से सबको डराता रहता है। <laughs> सोचिए फिर कैसे काम चलेगा। सबकी अपनी ज़िंदगी है और उसे उसी हिसाब से जीनी है। हाँ, अपनी ज़िंदगी को हमेशा बेहतर बनाने का प्रयास नहीं छोड़ना है, लेकिन अपने हिस्से की ज़िंदगी को जीते हुए। नमस्कार।